हेलो दोस्तों मैं अकुषे कुमार सिंग मैं आपको इस वीडियो में बताऊँ गया कि Microsoft Outlook के New Version में Signature को कैसे Add करते हैं चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं आपको Microsoft Outlook का New Version को Open कर लेना है Open करने के बाद Settings पर क्लिक करना है Accounts पर क्लिक करना है Signature पर क्लिक करना है यहाँ पर आपको Signature का Name टैप कर देंगे यहाँ पर आपको Signature टैप करना है जो आप रखना चाहते हैं यदि आपको कोई Image भी Add करना है तो आपको यहाँ पर क्लिक करेंगे जहां भी आपकी इमेज सेव है वहाँ पर जाना है अपको इसे रिसाइज कर लेंगे जितना आप रखने चाहते हैं उसके बाद आप इसके नीचे अपना सीजियर टाइप कर सकते हैं उसके बाद सेव पे क्लिक करेंगे select default signature जदी आपको four new messages पे भी signature चाहिए तो अप इससे पे सब्सेक्ट कर सकते हैं and reply and forward पे मरे भी चाहिए तो उसे भी लाक कर सकते हैं अगें सेव क्लोज करेंगे जो सिगनेचर आपने वहाँ पर एड किया है उसे देखने के लिए आपको न्यू मेल पर क्लिक करना होगा यहाप आप देख सकते हैं कि आपका सिगनेचर यहाँ पर सो रहा है थैंक यू